बस अब बहुत हो गया, अब पढ़ाई लिखाई बंद कर दो, सिर्फ रिवाइज करो, सिर्फ दो दिन बचा हुआ है, इसीलिए मैं ये वीडियो लेकर आया हूँ। बिल्कुल रिवाइज रिकॉर्डेड के तौर पर, बिल्कुल वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना। CG VYAPAM LABOUR INSPECTOR का जो एग्ज़ाम है आपका 24 जून को होने वाला है, यानी कि आपके पास बहुत ही कम समय बचा हुआ है। तो अंतिम युद्ध के साथ LABOUR INSPECTOR की क्लास देखेंगे अंतिम शेष दिन, यानी कि आपके पास मात्र दो दिन बचा हुआ है। आज का प्रश्न रहने वाला है छत्तीसगढ़ लोक कला व संस्कृति व जनजाति से पूछे गए प्रश्न देखेंगे, जो आपके एग्जाम में ऐसे प्रश्न पूछा जाएगा, यानी कि आपके पास मात्र दो दिन बचा हुआ है, बिल्कुल रिवाइज करके जरूर जाइएगा। तो क्लास स्टार्ट करते हैं। बस्तर के दशहरा के संबंध में क्या सही है? तो बस्तर के दशहरा में क्या सही है, चलिए ऑप्शन देखते हैं। राजा पुरुषोत्तम देव ने इसका प्रारंभ किया था। ऑप्शन बी है बस्तर के दशहरे को गोंजा पर्व के रूप में मनाया जाते हैं। या ऑप्शन सी है यह पर्व राम द्वारा रावण को मारने के उपलक्ष्य में मनाया जाता है। या फिर यह पर्व पचहत्तर दिनों तक चलता है। तो इसका आंसर बी हो जाएगा, एक दो और चार, क्योंकि देखिए यहाँ पर जो पर्व राम द्वारा रावण को मनाया वाला जाता है बिल्कुल गलत है। सेकंड क्वेश्चन देखते हैं कि इस राज्य के इस जनौला पहली में पूछी ले पानी पिए मुड़ी है ललियाए, इसका उत्तर अब क्या होगा? तो यह LABOUR INSPECTOR एग्जाम 2018 में पूछा गया है, तो इसका आंसर आपका बिल्कुल सी होगा, दिया। उसी प्रकार चरघिया विवाह किस जनजाति से संबंधित है? तो यह आपका गोंड जनजाति से संबंधित है। चलिए इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है कि इस राज्य में निम्नलिखित में से कौन सा संगीतकार पंडित विष्णु दिगंबर पलुस्कर ने शैली से संबंधित थे, जो कि उन्नीस सौ सैंतीस के कांग्रेस के त्रिपुरी अधिवेशन में संगीत समिति के अध्यक्ष है। ये आपका LABOUR INSPECTOR एग्जाम 2018 में पूछा गया है, तो इसका आंसर बिल्कुल ए होगा, पंडित पंचकोट प्रसाद पांडे जी। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इस राज्य के निम्नलिखित में से कौन सा लोक नृत्य विशेष रूप से दिवाली के अवसर पर मनाया जाता है या दिवाली के अवसर बालिकों द्वारा किया जाता है? तो आप सभी को मालूम होगा सुआ नृत्य है। उसी प्रकार एबाल तोर किस क्षेत्र की जनजातियों का लोकप्रिय नृत्य है? तो देखिए सबसे पहले आप सभी को कहना चाहूँगा, जो लोग व्यापम LABOUR INSPECTOR की तैयारी कर रहे हैं तो छत्तीसगढ़ जनजाति के क्वेश्चन देख रहे हैं, बिल्कुल दो दिन बचा हुआ है, एक बार रिवाइज करके जरूर जाइएगा। आप क्या पता आपके एग्जाम में ऐसे क्वेश्चन पूछ सकता है। और वीडियो आपको कैसा लगता है कमेंट करके बताइएगा। तो इसका आंसर क्या होगा? नारायणपुर। ठीक है, आंसर बी। अब देखते हैं कि निम्नलिखित में से किस राज्य की अति पिछड़ी जनजाति के रूप में सूचीबद्ध नहीं किया गया है। तो देखिए जो आपका परजा जनजाति है सूचीबद्ध नहीं किया गया, क्योंकि अति पिछड़ी जनजाति सात प्रकार का होता है। तो LABOUR INSPECTOR एग्जाम 2018 में पूछा गया है, तो इसको देखिए एक बार ध्यान से कि यहाँ पर अति पिछड़ी विशेष जनजाति सात प्रकार का होता है, जिसमें पांच केंद्र सरकार द्वारा और दो राज्य सरकार द्वारा होता है। तो यहाँ पर पूछा गया है कि निम्न में कौन सा सूचीबद्ध शामिल नहीं किया गया है, तो भुंजिया और पंडोप। ठीक है, भुंजिया और पंडोप जो आता है राज्य सरकार द्वारा आता है, और जो पांच रहता है ए बी बी के के, यानी कि अबुझमाड़िया, बिरहोर, बैगा, कमार और कोरवा, जो आपका पांच विशेष पिछड़ी जनजाति है, और दो है कोरवा और भुंजिया और पंडोप। ठीक है, नेक्स्ट है छत्तीसगढ़ में देहती गीत किस अवसर पर गाया जाता है? जो छत्तीसगढ़ में आपका देहती गीत है ना, देहकी, जो आपका होली के अवसर पर गाया जाता है। कौन से अवसर पर? होली के अवसर पर, ठीक है। नेक्स्ट है आपका, बिल्कुल रिवाइज करके जाइएगा। देखिए अबुझमाड़िया जनजातियों में प्रचलित, अबुझमाड़िया जनजाति में प्रचलित गीत और उनके विषय वस्तु को सुमेलित करना है। तो आप लोग भी कमेंट करके बताइएगा इसका आंसर क्या होगा, हम यहाँ पर मिलान करते हैं। जात पाट्रा आपका धार्मिक गीत से संबंधित है, करसना पाटा आपका खेल से, मरम पाठा आपका विवाह से, हवल पाठा मृत्यु से। तो इसका आंसर हो जाएगा पहला का तीसरा, दूसरा का चौथा और तीसरा का पहला और चौथा का दूसरा। तो आपका आंसर बिल्कुल सी हो जाएगा। नेक्स्ट है कि निम्न कथन पर विचार करना है। तो चक्रधर सिंह जो रायगढ़ के राजा थे बिल्कुल सही है। यह सारंगी बजाने में निपुण है, सारंगी नहीं बजाता, ये आपका तबला बजाता है, ठीक है। क्या बजाता है? तबला। इन्होंने ताला योधनिधि रागरत्न के आदि ग्रंथों की रचना की, बिल्कुल सही है। इनके शिष्य कार्तिक और कल्याण थे, बिल्कुल सी और डी सही है। तो इसका आंसर बिल्कुल आपका हो जाएगा बी, एक, तीन और चार, क्योंकि यह तबला बजाते थे ना कि सारंगी। तो क्या सही है पूछा गया है, तो पहला, तीसरा और चौथा, ये आपका तबला आएगा ना, बिल्कुल। नेक्स्ट है प्रसिद्ध कलाकार जयदेव बघेल कहाँ के रहने वाले हैं? तो जो आपका जयदेव बघेल है कोंडा गांव के रहने वाले हैं। चुलमाटी तेलमाटी डायरेक्ट विवाह गीत लगा दीजिएगा। छत्तीसगढ़ में कबीर गायन, जो कबीर गायन के प्रसिद्ध कलाकार है आपका भारती बंधु है। कौन है? भारती बंधु। तो इसका आंसर बिल्कुल बी हो जाएगा, ठीक है। चलिए देखते हैं सरहुल नृत्य किस जनजाति है? उरांव। ये आपका LABOUR INSPECTOR 2018 में पूछा गया है। नंदनी बिलासपुर में पंचकोड़ा प्रसाद किस क्षेत्र में महारत है? जो पंडित है ना पंचकोट प्रसाद जी, वो आपका शासकीय संगीत से संबंधित है। उसी प्रकार सोलवा का प्रश्न देखते हैं। पंडवानी के गुरु झाड़ू राम देवांगन बिल्कुल सही है। लोक कला के पुजारी, लोक कला नहीं है, ये आपका नाचा प्रवर्तक के जनक कहे जाते हैं। नाचा प्रवर्तक के जनक दाऊ दुलार सिंह मंदराजी है। तो इसका आंसर ये आपका गलत हो जाएगा। देहाती कला मंच दाऊ रामचंद्र देशमुख, नया थिएटर हबीब तनवीर। तो इसका आंसर बी होगा जो कि सुमेलित नहीं है, ठीक है। ये जो दाऊ सिंह मंदराजी है आपका नाचा प्रवर्तक के हैं, ठीक है। और बच्चे यहाँ पर गलती करते हैं, देखिए आप लोग यहाँ पर गलती करते हो, क्वेश्चन पूरा नहीं पढ़ते। क्या कहा गया, छेरछेरा पर्व बोल दिया मतलब ये आंसर लगा देते हैं, ये नहीं आएगा, ये गलत है। छेरछेरा पर्व पर बस्तर में नवयुवती द्वारा कौन सा गीत गाया जाता है? यहाँ पर प्रश्न को ठीक से पढ़िएगा, ठीक है ना। छेरछेरा पर्व पर बस्तर में नव युवतियों द्वारा कौन सा गीत गाया जाता है? तो आपका तारा गीत गाया जाता है। कौन सा गीत गाया जाता है? तारा, याद रखना।
छत्तीसगढ़ राज्य के समृद्ध सांस्कृतिक परंपरागत का प्रतीक निम्न कौन सा है? आपका LABOUR INSPECTOR एग्जाम 2014 में पूछा गया, इसका आंसर बी। इस राज्य में निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में धातु कला के निर्माण के लिए जाति मोम भ्रष्ट पद्धति यानी कि भ्रष्ट मोम पद्धति अपनाई गई है? आपका बस्तर में, है ना। ये आपका LABOUR INSPECTOR एग्जाम 2018 में पूछा है। इसी प्रकार छत्तीसगढ़ राज्य में पौष माह की पूर्णिमा को मनाया जाने वाला, यानी कि बच्चे घर घर जाकर अन्न वगैरह मानते हैं ना, ये आपका हो जाएगा छेरछेरा, LABOUR INSPECTOR एग्जाम 2014 में। आप लोग कमेंट करके बताइए वीडियो आपको कैसा लग रहा है। वीडियो अच्छा लगता है तो एक बार लाइक करके जाइएगा। छत्तीसगढ़ के किस गीत में करण मोर ध्वज यानी कि सिद्ध बसंत का आदि का वर्णन है? बांस गीत, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है कि छत्तीसगढ़ के किस गीत, ये तो आपका हो जाएगा बांस गीत। बस्तर अंचल में मौली परघाव आपका दशहरा से संबंधित, जो आपका मौली परघाव है ना दशहरा से, और दशहरा से जितने भी प्रश्न पूछे जाते हैं वो वीडियो हमने देख चुके हैं। अगर आपने नहीं देखा है डिस्क्रिप्शन के नीचे लिंक में दिया गया है। चलिए सम्मिलित करते हैं। आपका LABOUR INSPECTOR एग्जाम 2018 में पूछा गया जनजाति व परंपराएं से। तो देखिए पारिंग धन, पारिंग धन का मतलब होता है जो वधू को मूल्य देकर विवाह किया जाता है ना, पैसा वैसा देकर, जैसे कि अब बड़ा जैसे लड़कियों का शादी होता है तो उसमें हम लोग जो टिकावन वगैरह देते हैं ना, वही है पारिंगधर, मतलब वधू को कुछ न कुछ उपहार दिया जाता है। तो इसका आंसर बी होगा। उसी प्रकार अर उतो विवाह हो जाएगा आपका, अर उतो विवाह हो जाएगा। उसी प्रकार लमसेना विवाह किससे हो जाएगा? सेना से। अर उतो विवाह का मतलब होता है विधवा पुनर्विवाह, ठीक है। लमसेना मतलब सेवा और गुरावट मतलब विनिमय विवाह, ठीक है। तो इसका आंसर क्या क्या है चलिए देखते हैं। पारिंगधर वर वधु वाला दूसरा, ये आपका बी हो जाएगा, ठीक है, आंसर बी। कितने लोगों का सही हो रहा है आप लोग कमेंट करके बताएं। धनकुल गीत बस्तर, माओ पाटा के संबंध में क्या असत्य है? तो ये सभी सत्य है, क्योंकि देखिए क्या पूछा गया, माओ पाटा मुरिया जनजाति तो है ही, सांभर पाटा का अर्थ है गीत, राग का प्रयोग मेकअप के रूप में, ये तो बिल्कुल सभी सही है, लेकिन इनमें से कोई नहीं होगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। मुड़िया विवाह का प्रमुख संस्कार यानी महल का अर्थ क्या होता है? तो महल का अर्थ होता है सगाई के लिए प्रारंभिक चर्चा, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है जो कि LABOUR INSPECTOR 2014 में पूछा गया है कि अत्याचार करने के लिए इस राज्य में निम्नलिखित में से कौन सा महा-, महाप्रयोग का किया गया है? यानी कि देखिए अत्याचार करने के लिए कौन सा मुहावरा का प्रयोग किया गया है? झोरी धराना, चुंदी हटकना, डांड लेना या छाती में होरा भूंजना। तो इसका आंसर बिल्कुल सी होगा, छाती में होरा भूंजना, क्योंकि इसी मुहावरा का अर्थ है अत्याचार करना।
नेक्स्ट है बस्तर के डंडारी नृत्य आपका हो, जो है होली से संबंधित है। गोपल्ला गीत छत्तीसगढ़ के किस वंश से संबंधित है? कलचुरी वंश। ये आपका टोटल उनतीस प्रश्न देख चुके हैं। ऐसे ही आपके एग्जाम में बिल्कुल पैटर्न देखने को मिलेगा, है ना। तो आप सभी को हमारे तरफ से बेस्ट प्लग। वीडियो आपको अच्छा लगता है तो लाइक कीजिएगा, SUBSCRIBE कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। साथ ही हमारे चैनल पर 25 जून से नया बैच प्रारंभ किया जा रहा है हॉस्टल वार्डन और वन रक्षक भर्ती का। अगर आप लोग तैयारी करना चाहते हैं तो बिल्कुल वीडियो को लाइक, SUBSCRIBE, शेयर करके रख लीजिएगा। आज के लिए।